और अब बात Arvind Kejriwal की। सलाखों के पीछे है, जेल में है। कोर्ट ने अट्ठाईस मार्च तक उनको ईडी के रिमांड में भेज दिया है। अंदर ईडी उनसे पूछताछ कर रही है। बाहर दिल्ली की सड़कों पर हंगामा मचा हुआ है।
Arvind Kejriwal जिंदाबाद।
जेल के गिरफ्त में आया हुआ Arvind Kejriwal, अब उनको याद आ रहा है कि हाँ, हम दिल्ली को पानी और सीवर नहीं दे पाए।
लोकतंत्र की रक्षा करने की दुहाई देने वाले लोगों से पूछना चाहते हैं, क्या ये संविधान की धज्जियां नहीं उड़ाई जा रही हैं कि कभी कोई मुख्यमंत्री जेल से कैसे राज्य को चलाएगा?
मैं पूछना चाहती हूँ माननीय मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal जी से, आप तो नसीहत देते थे देश के सभी राजनेताओं को, आपकी आत्मा क्यों सो रही है?
शराब घोटाले से लोगों का ध्यान भटकाना चाहते हैं। कभी कहते हैं आज एक ऑर्डर आ गया, फिर कहते हैं दूसरा ऑर्डर आ गया। नौ साल तक मुख्यमंत्री रहे Arvind Kejriwal जी, नौ साल तक तो उन्होंने कोई ऑर्डर पास नहीं किया।
अचानक से दिल्ली के मुख्यमंत्री को दिल्ली की चिंता हो गई। ये सब जो ड्रामा है ना, वो सिर्फ और सिर्फ विक्टिम कार्ड खेलने की कोशिश की जा रही है कि देखिए हम तो विक्टिम हैं।
क्या कहेंगे जो कहते थे कि मैं इसी कमरे में रहूंगा और वो शीश महल बनाएंगे, सरकारी आवास में ग्यारह लाख का एक एक पर्दा लेंगे। दवा और दारू ये दोनों केजरीवाल साहब को लेके डूब गए।
और इस बीच केजरीवाल के हस्ताक्षर को लेकर एक बड़ा विवाद हो गया कि अगर केजरीवाल अंदर हैं तो उनके आदेशों पर हस्ताक्षर किसने किए, ये बड़ा विवाद हो गया। क्या सीएम ऑफिस का मिसयूज हुआ? कथित शराब घोटाले के बाद एक और फर्जीवाड़े का आरोप BJP ने लगा दिया है, हस्ताक्षर घोटाला। ये पूरी खबर हम आपको बताएंगे, लेकिन सबसे पहले आप तस्वीरें देखिए। दिल्ली की सड़कों पर आम आदमी पार्टी केजरीवाल की गिरफ्तारी को लेकर विरोध प्रदर्शन कर रही है। Arvind Kejriwal और उनकी पार्टी दावा कर रही है कि जेल के अंदर से ही केजरीवाल दिल्ली की सरकार चला रहे हैं। तो BJP नेता मनजिंदर सिंह सिरसा ने आरोप लगा दिया कि ईडी हिरासत से केजरीवाल के जिन आदेशों की बात आम आदमी पार्टी कर रही है वो फर्जी हैं, बड़ा फर्जीवाड़ा किया है। उन्होंने इसको लेकर दिल्ली के उपराज्यपाल वी के सक्सेना को एक चिट्ठी लिख दी है। उन्होंने कहा है कि ईडी की हिरासत से जारी किए गए जिन आदेशों की बात की जा रही है उन आदेशों में केजरीवाल के हस्ताक्षर नहीं है। उन्होंने इस इसे एक बड़ा फर्जीवाड़ा बताया, एफ I R दर्ज कराने की मांग तक कर डाली है। इस बीच मतलब आम आदमी पार्टी कह रही है कि Arvind Kejriwal को दिल्ली की जनता की बहुत फिक्र हो रही है, बहुत चिंता हो रही है। वो जेल के अंदर से भी दिल्ली की जनता की भलाई के लिए आदेश पारित कर रहे हैं, वहीं दिल्ली की सरकार वहीं से चला रहे हैं। तो BJP का कहना है कि जेल से तो गैंग चलाई जाती है, सरकार नहीं। BJP केजरीवाल के इस्तीफे को लेकर दिल्ली की सड़कों पर विरोध प्रदर्शन कर रही है। अब आप देखिए इस मामले में ईडी का क्या कहना है। ईडी ने साफ साफ कहा है कि उसकी हिरासत में Arvind Kejriwal के पास कोई लेटर नहीं पहुंचाया गया। ईडी का यह भी कहना है कि कस्टडी में Arvind Kejriwal ने किसी ऑर्डर पर साइन नहीं किए। Arvind Kejriwal को सी सी टी वी सर्विलांस में रखा गया है, जहां उन तक कोई फाइल नहीं पहुंचाई जा सकती। ईडी हिरासत के दौरान Arvind Kejriwal के पास किसी भी तरह की सरकारी फाइलों को ले जाने पर रोक है। तो सवाल यह है कि Atishi जी जो कागज दिखा रही थी उसमें हस्ताक्षर किसके हैं? फिर क्या ये घोटाला है? क्या ये फर्जीवाड़ा है जैसा आरोप BJP लगा रही है? केजरीवाल ने ऑर्डर पर साइन नहीं किए तो वो साइन किसके हैं? अगर इन ऑर्डर पर केजरीवाल के साइन नहीं हैं तो फिर सरकारी दस्तावेजों और सीएम ऑफिस का क्या मिसयूज हुआ? BJP सवाल यह भी पूछ रही है कि यह फर्जीवाड़ा हुआ है, इस मामले में केस दर्ज करने की मांग की जा रही है। ईडी सूत्रों का यह भी कहना है कि इस बात की जांच करा सकती है कि कैसे Arvind Kejriwal ने हिरासत के अंदर से सरकारी फाइलों पर अगर दस्तखत नहीं किए तो क्या उसका मिसयूज हुआ। केजरीवाल को शराब घोटाले को लेकर ईडी ने इक्कीस मार्च को गिरफ्तार किया था और तब से लेकर अब तक यानी कि पिछले पांच दिनों में केजरीवाल ने दो आदेश ईडी की हिरासत में रहते हुए जारी किए। पहला आदेश केजरीवाल ने, ध्यान से देखिएगा, पहला आदेश चौबीस मार्च को ईडी की हिरासत से ही जल मंत्रालय के नाम पहला सरकारी आदेश जारी किया। अब वो तो ईडी हिरासत में, वो साइन कैसे कर सकते हैं, ऑर्डर कहां से आ गया? उन्होंने दिल्ली के जल मंत्री Atishi जी को निर्देश दिया था कि दिल्ली में जहां पानी की कमी है ना, वहां टैंकरों का इस्तेमाल करें।
दूसरा आदेश आज छब्बीस मार्च को केजरीवाल ने एक बार फिर ईडी की कस्टडी से अपना दूसरा, अब इसमें शब्द का इस्तेमाल हुआ, डायरेक्शन दिया, ऑर्डर नहीं, इसमें कोई रिटर्न नहीं आया। उन्होंने स्वास्थ्य मंत्रालय को निर्देश दिए कि मोहल्ला क्लिनिक में गरीबों के लिए दवाओं की कमी नहीं होनी चाहिए, लोगों को मुफ्त इलाज और दवाइयां मुहैया कराई जाएं। अब केजरीवाल के इन्हीं दोनों आदेशों को लेकर ये पूरा बवाल हो गया है कि ये फर्जीवाड़ा है। एक और ध्यान देने वाली बात यह है कि जिस वक्त Atishi जी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके, ये देखिएगा, बहुत ध्यान से देखिए, पूरी खबर है इन दो तस्वीरों में। Atishi जी कागज दिखा रही हैं, सौरभ जो हैं, सौरभ भारद्वाज आज कागज नहीं दिखा रहे थे। फर्क समझिए, Atishi जी पूरे कॉन्फिडेंस के साथ पहले कागज दिखा रही थी, विवाद हो गया कि तो साइन का किसने किए, कहां से आए साइन, साइन तो वो कर ही नहीं सकते। आज सौरभ भारद्वाज आए, उन्होंने पेपर नहीं दिखाया, उन्होंने बोला मुझे बोला गया है, मुझे बताया गया है, मुझे डायरेक्शन दिया गया। सवाल ये भी है कि क्या कोई मुख्यमंत्री जेल के अंदर से अपनी सरकार चला सकता है? इसको लेकर नियम क्या कहते हैं? तो देश के संविधान में साफ तौर पर जेल के अंदर से सरकार चलाने को लेकर कोई पाबंदी नहीं है, लेकिन जानकारों का यह कहना है कि यह प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, नैतिकता का सवाल है। क्या कहता है दिल्ली प्रिजन एक्ट दो हज़ार बीस? क्योंकि Delhi prison act prison act दो हज़ार के तहत एडमिनिस्ट्रेशन किसी भी बिल्डिंग या किसी भी जगह को जेल डिक्लेयर कर सकता है, और अगर ऐसा होता है तो Arvind Kejriwal वहां रहकर सरकार चला सकते हैं। लेकिन इस पूरे विवाद को लेकर क्या आरोप, क्या प्रत्यारोप और दिन भर आज क्या हुआ, रिपोर्ट देखिए और समझिए BJP क्या कह रही है और सफाई में आम आदमी पार्टी क्या कह रही है।
Arvind Kejriwal जिंदाबाद।
केजरीवाल की गिरफ्तारी पर हंगामा,
शराब घोटाले से लोगों का ध्यान भटकाना चाहते हैं।
आपका प्रदर्शन, सड़कें जाम, मेट्रो बंद,
दवा और दारू ये दोनों केजरीवाल साहब को लेके डूब गया।
सलाखों में केजरीवाल, सड़क पर बवाल।
अचानक से दिल्ली के मुख्यमंत्री को दिल्ली की चिंता हो गई।
दिल्ली में प्रदर्शन का जवाब प्रदर्शन। दिल्ली में आम आदमी पार्टी केजरीवाल की गिरफ्तारी को लेकर सड़कों पर है, तो आज BJP ने भी उसके विरोध प्रदर्शन का जवाब प्रदर्शन से दिया। पहले आप आम आदमी पार्टी के विरोध प्रदर्शन की ये तस्वीरें देखिए। आज दिल्ली की सड़कों पर आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने कुछ इस तरह हंगामा मचाया। आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता दिल्ली सीएम Arvind Kejriwal की गिरफ्तारी के विरोध में प्रधानमंत्री आवास का घेराव करने निकले, जिसके बाद पीएम आवास के आसपास धारा एक सौ चौवालीस लगा दी गई और प्रदर्शनकारियों को प्रधानमंत्री आवास की तरफ बढ़ने से रोक दिया गया। आपके विरोध प्रदर्शन को देखते हुए लोक कल्याण मार्ग मेट्रो स्टेशन के प्रवेश और निकास द्वार को भी सुरक्षा कारणों से बंद कर दिया। पटेल चौक और केंद्रीय सचिवालय मेट्रो स्टेशन के एक एक गेट भी बंद कर दिए गए। प्रदर्शनकारी दिल्ली की सड़कों पर उपद्रव न फैला पाएं, इसको लेकर बड़ी संख्या में सुरक्षा बलों की तैनाती की गई, लेकिन इसके बावजूद आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने कई जगहों पर बवाल काटा, जिसके बाद प्रदर्शनकारियों पर वाटर कैनन का इस्तेमाल किया गया और आम आदमी पार्टी के कई कार्यकर्ताओं को हिरासत में ले लिया गया।
भ्रष्टाचार एक नहीं अनेक किए। इनका स्वास्थ्य मंत्री जेल में, इनका शिक्षा मंत्री जेल में, इनका शराब मंत्री जेल में, इनका सांसद जेल में, इनका उप मुख्यमंत्री जेल में, अब किंगपिन Arvind Kejriwal भी जेल में है। भ्रष्टाचार के गंभीर आरोपों में कट्टर बेईमान Arvind Kejriwal जेल में है। मेरा सवाल ये है, ये कहते हैं कि लोकतंत्र को खत्म कर रहे हो, नहीं, लोकतंत्र नहीं, भ्रष्टाचार खतरे में है। लोकतंत्र नहीं, ये एंटी सनातनी खतरे में है। लोकतंत्र नहीं, करप्शन वाले खतरा खतरे में, लोकतंत्र नहीं, कटमनी खतरे में है। लोकतंत्र नहीं, राम विरोधी खतरे में है। लोकतंत्र नहीं, हिंदू को खत्म करने वाले खतरे में है।
लोकतंत्र की रक्षा करने की दुहाई देने वाले लोगों से पूछना चाहते हैं, क्या ये संविधान की धज्जियां नहीं उड़ाई जा रही हैं कि कभी कोई मुख्यमंत्री जेल से कैसे राज्य को चलाएगा?
शराब के भ्रष्टाचारियों के शराब का घोटाला करने वाले सबसे बड़ा नटवर लाल, इसे कहते हैं केजरीवाल, इसको जब तक तिहाड़ जेल में नहीं पहुंचाएंगे जब तक आप लोग ऐसे ही धरना प्रदर्शन करते रहेंगे, क्योंकि इसमें भारतीय जनता पार्टी का हर कार्यकर्ता चाहता है, दिल्ली के हर जनता चाहती है कि ऐसे भ्रष्टाचारियों को दिल्ली का अंदर तिहाड़ जेल में नहीं पहुंचाया जाएगा जब तक ऐसे प्रदर्शन करते रहेंगे।
जेल के मैनुअल में प्रोविजन है, कोई आदमी जेल में अगर बंद है तो वो चार घंटे से ज्यादा, एक सप्ताह में आधा आधा घंटे का चार बार टाइम मिलेगा उसको, ये जेल मैनुअल कहता है। तो कैसे कैबिनेट की मीटिंग होगी, कैसे दिल्ली की समस्याओं का समाधान करेंगे, फाइल निपटाएंगे, कैसे करेंगे?
क्योंकि दिल्ली में मैं आज मैं कहीं अपने समाज
एक तरफ दिल्ली के पटेल चौक मेट्रो स्टेशन के पास आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता पीएम आवास की तरफ बढ़ने की कोशिश कर रहे थे, तो दूसरी तरफ दिल्ली के फिरोज शाह कोटला स्टेडियम के नजदीक BJP कार्यकर्ताओं का विरोध प्रदर्शन भी जारी था। BJP कार्यकर्ता दिल्ली सचिवालय की तरफ बढ़ रहे थे। BJP Arvind Kejriwal के इस्तीफे की मांग कर रही है और आज BJP कार्यकर्ताओं ने इसको लेकर दिल्ली की सड़कों पर प्रदर्शन किया।
सुबह एक बार फिर सौरभ भारद्वाज प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से एक नया ड्रामा दिल्ली की जनता के सामने पेश करने की कोशिश कर कि Arvind Kejriwal को दिल्ली की बहुत चिंता है, इसीलिए उन्होंने कस्टडी से एक नोट पर भेजा है स्वास्थ्य मंत्रालय को लेके। दो दिन पहले वो जल बोर्ड को लेके Atishi को एक वो भेजा था। अचानक से दिल्ली के मुख्यमंत्री को दिल्ली की चिंता हो गई। ये सब जो ड्रामा है ना, वो सिर्फ और सिर्फ विक्टिम कार्ड खेलने की कोशिश की जा रही है।
अपनी आवाज भी नहीं उठा पा रहे हैं। आप देखिए यहाँ चारों तरफ जिस तरीके से पुलिस बल तैनात है, मुझे लगता है कि तानाशाही की पराकाष्ठा है। आम आदमी पार्टी के लोग, दिल्ली के लोग अपने लोकप्रिय मुख्यमंत्री को फर्जी मुकदमे में जेल जाने के खिलाफ बहुत गुस्से में हैं। आज यहाँ पर आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता, दिल्ली के लोग इकट्ठा होकर के प्रधानमंत्री आवास की तरफ मार्च करने वाले थे, पर जिस तरीके से यहाँ पुलिस बल तैनात है, जिस तरीके से यहाँ पुलिस तानाशाही रवैया अपना रही है, मुझे लगता है ये बेहद शर्मनाक है।
शराब घोटाले को लेकर ईडी ने Arvind Kejriwal को इक्कीस मार्च को उनके आवास से गिरफ्तार किया था, जिसके बाद अगले ही दिन कोर्ट ने उन्हें छह दिन की ईडी रिमांड पर भेज दिया और अब वो अट्ठाईस मार्च तक ईडी की हिरासत में हैं। लेकिन जेल के अंदर जाने के बाद भी केजरीवाल ने अपने पद से इस्तीफा नहीं दिया। उनका कहना है कि वो जेल के अंदर से ही दिल्ली की सरकार चलाएंगे। आम आदमी पार्टी के मुताबिक केजरीवाल ने चौबीस मार्च को ईडी की हिरासत से ही जल मंत्रालय के नाम पहला सरकारी आदेश जारी किया। उन्होंने दिल्ली की जल मंत्री Atishi को निर्देश दिया था कि दिल्ली में जहां पानी की कमी है वहां टैंकरों का इंतजाम करें। आज छब्बीस मार्च को केजरीवाल ने एक बार फिर ईडी की कस्टडी से ही अपना दूसरा आदेश जारी किया है। उन्होंने स्वास्थ्य मंत्रालय को निर्देश दिए हैं कि मोहल्ला क्लिनिक में गरीबों के लिए दवाओं की कमी नहीं होनी चाहिए, लोगों को मुफ्त जांच और दवाई मुहैया कराई जाए।
इस तरीके की सूचना मुख्यमंत्री जी को मिली है कि कई मोहल्ला क्लिनिकों के अंदर जो मुफ्त टेस्ट होते थे उसके अंदर समस्या आ रही है, तो उन्होंने मुझे आदेश दिया है कि इसके ऊपर जल्द से जल्द उचित कदम उठाए जाएं और ये सुनिश्चित किया जाए कि सभी अस्पतालों में, मोहल्ला क्लिनिकों में सारी दवाइयां और सारे टेस्ट मुफ्त मिले और उनकी उपलब्धता कम ना हो।
Arvind Kejriwal जी ने लिखा है कि मुझे पता चला है कि दिल्ली के कुछ इलाकों में पानी और सीवर की काफ़ी समस्याएं हो रही हैं। इसे लेकर मैं चिंतित हूं। चूंकि मैं जेल में हूं, इस वजह से लोगों को ज़रा भी तकलीफ नहीं होनी चाहिए। गर्मियां भी आ रही हैं, जहां पानी की कमी है वहां उचित संख्या में टैंकरों का इंतज़ाम कीजिए।
मुख्य सचिव समेत अन्य अधिकारियों को उचित आदेश दीजिए ताकि जनता को किसी तरह की परेशानी ना हो। जनता की समस्याओं का तुरंत और समुचित समाधान होना चाहिए।
एक तरफ केजरीवाल की पार्टी के नेताओं का कहना है कि उन्हें सिर्फ दिल्ली की जनता की चिंता है और यही वजह है कि केजरीवाल ईडी की हिरासत में रहकर भी दिल्ली की जनता की भलाई के लिए वहां से आदेश जारी करते हैं, तो BJP ने इन आदेशों की प्रामाणिकता पर ही सवाल उठा दिए। BJP का आरोप है कि आदेश फर्जी हैं। BJP नेता मनजिंदर सिंह सिरसा ने दिल्ली के उपराज्यपाल वी के सक्सेना को चिट्ठी लिखी है। ये आरोप लगाया है कि ईडी की हिरासत से जारी किए गए जिन आदेशों की बात की जा रही है उन आदेशों में केजरीवाल के हस्ताक्षर नहीं हैं। उन्होंने इसे एक बड़ा फर्जीवाड़ा बताते हुए इस मामले में एफ आई आर दर्ज करने की मांग की है।
आज मैंने दिल्ली के उपराज्यपाल और इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट को Atishi जी और उनके साथियों के खिलाफ कंप्लेंट की है, जिन्होंने मुख्यमंत्री जी के नाम से एक इलीगल ऑर्डर दिखाया और यह कहा कि दिल्ली के मुख्यमंत्री का ऑर्डर है और मुख्यमंत्री जी ने ईडी कस्टडी में जेल में रहते हुए ही ऑर्डर पास किया है। ये टोटल इलीगल था, अनकॉन्स्टिट्यूशनल था और ये मुख्यमंत्री के ऑफिस का मिसयूज है। ये क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी है दिल्ली के लोगों के साथ, दिल्ली के मुख्यमंत्री के दफ्तर के साथ और दिल्ली की चुनी हुई सरकार द्वारा अपने मुख्यमंत्री के पद का दुरुपयोग किया जा रहा है।